हाँ जी दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे INDIA TAX चैनल पे। तो आज बात कर लेते हैं जिसके लिए बेसब्री से लोग इंतज़ार करते हैं कि income tax का refund कब आएगा। तो भैया आईटीआर तो भर दी, अब refund कब आएगा? तो इसके ऊपर मैं कुछ आपको तथ्य दिखाता हूँ कि स्टेटमेंट फ्रॉम गूगल, मैंने गूगल से कुछ स्टेटमेंट्स उठाई हैं कि refund कब तक आता है हमारे income tax का। तो गूगल में मुझे कुछ स्टेटमेंट देखने को मिली जहाँ पे लिखा हुआ आप देख सकते हैं 20 से 45 दिन का टाइम यहाँ दिया गया है कि आईटीआर प्रोसेस होने के बाद 20 से 45 दिन में आपका refund आ जाता है। तो जब तक आईटीआर प्रोसेस नहीं होती refund बिल्कुल नहीं आता। जब आईटीआर प्रोसेस हो जाएगी उससे 20 से 45 दिन का टाइम यहाँ लिखा गया है। तो इस छोटी सी बात को एक बार समझिए, क्या बात है कि आपने income tax की रिटर्न फाइल कर दी, उसके बाद वो रिटर्न प्रोसेसिंग में जाती है, वो प्रोसेसिंग में जाने में ही थोड़ा टाइम ले लेती है। ई वेरीफाई करोगे तभी प्रोसेसिंग में जाएगी, ई वेरीफाई किए बिना प्रोसेसिंग में नहीं जाएगी। अब प्रोसेसिंग में चलेगी, उसके बाद refund आने में 20 से 45 दिन का टाइम लिखा हुआ है। तो अब बात कर लेते हैं स्टेटमेंट जो income tax की तरफ से दी गई थी पिछले साल, जिसमें लिखा गया था कि 2.15 लाख करोड़ के refund 1 अप्रैल 2022 से 30 नवंबर 2022 के बीच में दिए गए हैं, इशू हुए हैं। अब बात आती है कि आजकल refund बहुत जल्दी आने लगे हैं, एक हफ्ते के अंदर अंदर भी refund आ जाते हैं। और कुछ लोग कहते हैं हमारा तो एक साल हो गया आज तक refund ही नहीं आया। अब ये मुद्दा टिका किस चीज़ पे है? ये मुद्दा टिका है आपके आईटीआर फॉर्म पे। आप आईटीआर फॉर्म जो सा भर रहे हो उसी के हिसाब से refund आपका टाइमली आता रहता है, डिले होता रहता है। अब मैं आपको बता दूं कि अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो आप जनरली ITR 1 फॉर्म फाइल करते हैं। अब बात आ जाती है जो बंदा ITR 1 फॉर्म फाइल करता है, ये सिर्फ सैलरीड पर्सन ही फाइल कर सकता है। अब जो बंदा ITR 1 फॉर्म फाइल करेगा उसका refund, मैंने जितने आजकल करंट केसेस देख रहा हूँ कि मैंने आज ITR 1 फाइल करी और मोस्टली 7 से 10 डेज में मेरे refund भी आ रहे हैं, प्रोसेस सब कुछ हो जा रहा है। तो ITR 1 फॉर्म बहुत जल्दी प्रोसेस हो रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कि ITR 2 फॉर्म इससे थोड़ा सा लेट प्रोसेस होता है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा लेट। ITR 4 फॉर्म भी जल्दी प्रोसेस हो जाता है। अब बात कर लेते हैं refund किन लोगों के ज़्यादा लेट आते हैं, जो ITR 3 फॉर्म भरते हैं। ITR 3 फॉर्म यहाँ स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, जिसमें कि सारी चीज़ इंक्लूड हो जाती है, आपकी शेयर ट्रेडिंग का डाटा भी, आपका कमीशन इनकम कोई ले रहे हैं आप एलआईसी से वगैरह कोई भी कमीशन है आपके, आपकी बिजनेस इनकम है, बिजनेस दिखा रखा है आपने अपनी आईटीआर में, तो ये आईटीआर फॉर्म प्रोसेस होने में income tax डिपार्टमेंट के पास थोड़ा सा लेट हो जाता है, इसलिए इसका refund सबसे लेट आता है। तो पहले तो चेक करें, ये मत सोचें कि मेरा refund आज तक नहीं आया कि आपका आईटीआर फॉर्म कौन सा भरा गया है। उसके बाद मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, आपको बार बार अपने लॉयर के पास, सीए के पास जाने की जरूरत नहीं है कि मेरा refund नहीं आया है। मैं आपको सिंपल सा तरीका बता देता हूँ जहाँ से आप refund check कर सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, गूगल पे जाना है, यहाँ लिखना है NSDL refund track. ध्यान से देखिए, NSDL refund track. तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके पास आ जाएगा। अब आपने इस इंटरफेस पे आने के बाद क्या करना है, यहाँ देखिए, यहाँ लिखा हुआ है पैन, आपका यहाँ पैन नंबर आपको डालना है और असेसमेंट ईयर चूज करना है।
तो अब कौन से Refund आएंगे? हम आईटीआर भर रहे हैं 2022-23 फाइनेंशियल ईयर की, तो असेसमेंट ईयर यहाँ चूज करना होगा। ध्यान से देखिए 23-24 असेसमेंट ईयर 23-24 को यहाँ सेलेक्ट करेंगे, अपना पैन नंबर डालेंगे, उसके बाद यहाँ कैप्चा कोड डालेंगे और प्रोसीड बटन पे क्लिक कर देंगे। ये सबसे सटीक जानकारी आपको देगा कि आपका Refund किस पोजीशन तक पहुंचा है, आईटीआर प्रोसेस हो चुकी है, असेसिंग ऑफिसर के पास पेंडिंग है। ये सबसे सटीक ऑप्शन है जो आपको देगा जवाब। अब बात कर लेते हैं कुछ रिफंड्स की। तो ये कुछ Refund मैं आपको पिछले दिखा देता हूँ। Refund फेलियर भी हमारा कई बार हो जाता है, किस वजह से? अगर हमारा बैंक अकाउंट प्री वैलिडेट ना हुआ हो, बैंक अकाउंट वैलिडेट होना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना Refund आने में दिक्कत आती है। क्या पता आपका भी Refund उसी वजह से रुक चुका हो। तो एक बार चेक जरूर करें income tax पोर्टल पे जाके कि आपका बैंक वैलिडेट है या नहीं। मेरे केस में यहाँ बैंक वैलिडेट नहीं था, इसलिए Refund फेलियर आ गया था। मैंने बैंक वैलिडेट करके दोबारा Refund इशू की रिक्वेस्ट लगाई तो देखिए Refund आ चुका है। तो आपको समझ में आ ही चुका होगा income tax refund कब आएगा। कोई भी आपको बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर नहीं दे सकता कि आपका Refund इस तारीख को आ जाएगा, income tax डिपार्टमेंट भी नहीं। तो इसके लिए आपको वेट करना है और देखना है कि आईटीआर फॉर्म कौन सा भरा है। आईटीआर फॉर्म के ऊपर मेजरली डिपेंड करता है कि आपका Refund कब आएगा। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.